हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है add ScoreApp quiz responses in Microsoft Excel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा ऑटोमेशन बना सकते हैं ScoreApp और Microsoft Excel के बीच में कि जब भी कोई न्यू क्विज सबमिशन आपको रिसीव्ड हो ScoreApp पे तो ऑटोमेटिकली वो रेस्पॉन्स की डिटेल्स आप ऐड कर लें Microsoft Excel की रो में। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है ScoreApp, एक्शन स्टेप में आपको लेना है Microsoft Excel और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। दोस्तों मजे की बात यह है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी पूरा ऑटोमेशन सीखना चाहते हैं बिना किसी कोडिंग स्किल्स के? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। आप भी इस पेज पे आ सकते हैं। सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके Pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पे आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पे आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सिलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट से यहाँ पर मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ add ScoreApp quiz responses in Microsoft Excel. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो हम टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में हमारी वर्कफ्लो को सेव करेंगे। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च करना है ScoreApp, ठीक है। तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं ScoreApp और नीचे से आपको ScoreApp चूज़ कर लेना है। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है क्विज फिनिश्ड और आपको यहाँ पे एक वेबहुक यूआरएल मिल जाएगा। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये एज अ ब्रिज की तरह काम करता है और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से आपको ScoreApp और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। नीचे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी कैसे आपको ये पूरा प्रोसेस करना है।
मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कैसे आप वेबहुक यूआरएल की मदद से ScoreApp और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस वेबहुक यूआरएल को हम यहाँ से कर लेते हैं कॉपी और नीचे आप देख सकते हैं अब शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है ना log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले हमको वेबहुक यूआरएल की मदद से ScoreApp और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। उसके बाद हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है ScoreApp में, जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो। ठीक है, तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पे ScoreApp पे। इधर पर आप देख सकते हैं मैंने ScoreApp का अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन कर लिया मेरे ब्राउज़र में। आपको भी जो ScoreApp का अकाउंट है उसको लॉगिन करके रखना है आपके आपके ब्राउज़र में। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है इंटीग्रेट पे, फिर आपको यहाँ पे जाना है वेबहुक्स में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एग्जिस्टिंग वेबहुक का सेटअप है, तो इसको हम यहाँ पे एडिट करते हैं और इधर पर वेबहुक यूआरएल वाली फील्ड में पर्टिकुलर वेबहुक यूआरएल डाल देना है आपको, जो आपको Pabbly Connect से मिला है। तो हमने इस वेबहुक यूआरएल को कर लिया था कॉपी, हम सिंपली इसको यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है, ओके। और यहाँ पे वेबहुक सीक्रेट की में भी आपको वेबहुक यूआरएल डालना है जो आपको Pabbly Connect से मिला है, ठीक है। तो हम इधर पर पेस्ट कर देते हैं वेबहुक यूआरएल को और उसके बाद आपको यहाँ पे quiz started, quiz finished, lead details updated, lead signed up. तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि जब भी कोई पर्टिकुलर पर्सन क्विज फिनिश्ड करेगा उसका जो डेटा है वो हमको मिल जाए, है ना। तो यहाँ पर आपको सेंड चूज़ करना है, ठीक है। क्विज फिनिश्ड में सेंड चूज़ करना है, फिर आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं चेंजेस सेव्ड, ठीक है। तो यहाँ पर हमने वेबहुक का सेटअप कर लिया है, हमने ScoreApp का कनेक्शन बिल्ड कर लिया है Pabbly Connect के साथ। अब हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो। तो टेस्ट सबमिशन करने के लिए यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ इस पर्टिकुलर क्विज फॉर्म पे। तो यहाँ पर आप अज्यूम करेंगे कि फॉर एग्जांपल कोई भी पर्सन जब क्विज कंप्लीट कर लेगा तो उसका रेस्पॉन्स हमको कैप्चर होएगा Pabbly Connect में, ठीक है। तो यहाँ पर हम डमी डिटेल्स फिल करते हैं, एक डमी पर्सन बन के हम इधर पर फॉर्म फिल करते हैं, ठीक है। तो लेट्स से फर्स्ट नेम यहाँ पर मैं देना चाहता हूँ डेमो, लास्ट नेम मैं दे देता हूँ for example user, email ID हम दे देते हैं for example user four at the rate Pabblytuts dot com और स्टार्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो इधर पर आप देख सकते हैं हमको एक क्वेश्चन शो हो रहा है, are you using any C R M. तो लेट्स से यहाँ पर येस क्लिक करता हूँ, are you satisfied with it, तो इधर पर नो क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर हमने क्विज फॉर्म यहाँ पे फिल कर दिया है एक डमी पर्सन बन के। Pabbly Connect में वापस चलते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इवेंट नेम शो रहा है क्विज फिनिश्ड और यहाँ पर आप कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं जैसे कि डेटा स्टेटस यहाँ पे फिनिश्ड शो हो रहा है और उसके बाद हमको यहाँ पे पर्सन की डिटेल्स मिल गई हैं, जैसे कि हमको डेमो यूज़र उसका नेम यहाँ पे शो हो रहा है और जो उसने क्वेश्चंस फिल करे उसका आंसर भी हमको यहाँ पे शो रहा है। Are you using any C R M में हमको यहाँ पे येस शो रहा है, are you satisfied with it में हमको नो शो रहा है जो हमने रेस्पॉन्स फिल करा है। तो हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हमने ScoreApp में एक टेस्ट क्विज फॉर्म फिल करा, उसका रेस्पॉन्स हमने कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में।
दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा, ठीक है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, add ScoreApp quiz responses in Microsoft Excel. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी ScoreApp में क्विज फिनिश्ड हो तो ऑटोमेटिकली उसके रेस्पॉन्स हम सेव कर लें Microsoft Excel में, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक्शन स्टेप में आना है, यहाँ पे चूज़ ऐप में आपको चूज़ करना है Microsoft Excel. तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं माइक्रोसॉफ्ट और नीचे से आपको Microsoft Excel चूज़ कर लेना है। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है ऐड रो टू वर्कशीट और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Microsoft Excel अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पे जो Microsoft Excel का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विद Microsoft Excel और नेक्स्ट स्टेप में आपको आपका अकाउंट चूज़ कर लेना है और आपका यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड हो जाएगा, ठीक है। अब मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो Microsoft Excel का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं वर्कबुक, ड्राइव आईडी, वर्कशीट, ठीक है। तो इधर से आपको पर्टिकुलर वर्कबुक पहले चूज़ करना है क्योंकि उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फील्ड्स नजर आएंगे, ठीक है। तो हम इस पर्टिकुलर वर्कबुक में काम कर रहे हैं। इधर पर आप देख सकते हैं ये वर्कबुक मैंने क्रिएट करके रखी है Excel में, ScoreApp quiz नाम की ये वर्कबुक है और यहाँ पर मैंने कॉलम्स भी उसके अकॉर्डिंग क्रिएट करे जो हमारे फॉर्म में क्वेश्चंस थे, ठीक है। First name, last name, are you using any C R M, are you satisfied with it, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर वर्कबुक में काम कर रहा हूँ जिसका नाम है ScoreApp quiz. तो इस पर्टिकुलर वर्कबुक को हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ ScoreApp, ओके, और यहाँ से हम पर्टिकुलर वर्कबुक चूज़ कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमने पर्टिकुलर वर्कबुक चूज़ कर ली है। ड्राइव आईडी हम यही रहने देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे वर्कशीट चूज़ करना है, तो यहाँ पर एक ही शीट है, इधर पर आप देख सकते हैं, तो शीट भी हम यही रहने देंगे। और उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं first name, last name, are you using any C R M और कॉलम डी है are you satisfied with it, ठीक है। तो इधर पर हमको अब डिटेल्स मैप करना है। यहाँ पर हमको मैन्युअली टाइप नहीं करना है, यहाँ पर हम मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा आप मैप कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये आप देख सकते हैं प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है, तो इधर से आपको डेटा मैप करना है, ठीक है। तो फर्स्ट नेम क्या है रिसीव्ड हुआ है हमको, यहाँ पे फर्स्ट नेम रिसीव्ड हुआ है डेमो, ठीक है, जो हमने फिल करा था। लास्ट नेम हम मैप कर देंगे, लास्ट नेम क्या है यूज़र, तो हम इधर से मैप कर देते हैं यूज़र, ठीक है। उसके बाद हमको यहाँ पे कॉलम सी में मैप करना है are you using any C R M, तो जो रेस्पॉन्स हमने फिल करा था वो रेस्पॉन्स हम इधर पर मैप कर देते हैं। तो are you using any C R M, तो हमने इधर पर येस फिल करा था, हमने इधर पर मैप कर दिया। और कॉलम डी है are you satisfied with it, तो उधर पर हमने नो भरा था, तो यहाँ पर हम नो मैप कर देते हैं, ठीक है।
तो ये हमने नो मैप कर दिया। तो जिस तरीके से आपको डेटा मैप करना है दोस्तों, मैपिंग का इंपॉर्टेंस ये है कि एक बार आप यहाँ पे डेटा मैप कर देंगे प्रीवियस स्टेप से, उसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा। मतलब कि ये कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने ये डिटेल्स मैप कर दी प्रीवियस स्टेप से, अब जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जो भी हमको न्यू डिटेल्स रिसीव्ड होंगी वो डिटेल्स ऑटोमेटिकली इन डिटेल्स की जगह जाएंगी और ये डिटेल्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इतना मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब हम क्लिक करेंगे save and send test request वाली बटन पे, तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेस्पॉन्स वैल्यू में हमको यहाँ पे डेमो यूज़र शो हो रहा है और जो हमने बाकी के दो क्वेश्चन के रेस्पॉन्स मैप करा ऊपर उसका रेस्पॉन्स भी हमको यहाँ पर शो हो रहा है येस नो, और इधर पर कुछ अदर डिटेल्स हमको शो हो रही है, ठीक है। तो बेसिकली हमारा जो ऑटोमेशन है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है क्योंकि हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। आइए चेक करते हैं Microsoft Excel में, देखते हैं वहाँ पे रो में डेटा ऐड हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ Excel में और इधर पर आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे रेस्पॉन्स आ गया है। फर्स्ट नेम में यहाँ पे शो रहा है डेमो, लास्ट नेम यहाँ पे शो रहा है user, are you using any C R M में येस शो हो रहा है, are you satisfied with it में नो शो हो रहा है, ठीक है। तो इधर पर एक बार जब आप ये ऑटोमेशन बना लेंगे कुछ इस तरीके से, तो ऑटोमेटिकली जब भी कोई पर्सन क्विज फिनिश्ड करेगा ScoreApp पे तो ऑटोमेटिकली वो रेस्पॉन्स सेव होते जाएंगे हमारी Microsoft Excel की रो में। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा ऑटोमेशन बनाएंगे और ये ऑटोमेशन इंस्टेंटली वर्क करता है दोस्तों, मतलब ऑटोमेटिकली जैसे ही कोई क्विज फिनिश्ड होगा ScoreApp पे तो ऑटोमेटिकली उसका रिस्पॉन्स सेव हो जाएगा Microsoft Excel की रो में। तो दोस्तों अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।